Yojana इन हिंदी YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, kyc करवाने के बाद भी अगर आपका दूसरी तिमाही का pension नहीं आया है तो वह क्यों नहीं आया है, हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आप वीडियो अंत तक अवश्य देखिएगा। यूपी के जो pension लाभार्थी है उनमें से कुछ pension लाभार्थियों का तो छः हज़ार रुपये pension मिल रहा है, लेकिन कुछ pension लाभार्थी ऐसे हैं जिन्हें अभी तक एक भी रुपया नहीं मिला है। भैया वह काफ़ी समय से परेशान हैं क्योंकि उनके खाते में pension अभी तक नहीं पहुंचा है। और सबसे बड़ा सवाल उठता है कि kyc करवाने के बाद भी pension नहीं मिल रहा है, यह भी कमाल की बात है। तो चलिए हम आपको बता देंगे कि क्या कारण है जो आपका pension आपके खाते तक नहीं पहुंच रहा है। अधिकारियों के द्वारा मिली जानकारी के अनुसार बताया गया है कि कुछ pension लाभार्थी तो ऐसे हैं जिन्होंने अपना pension का फॉर्म भरा था तो उसमें एड्रेस में स्पेलिंग मिस्टेक हुई है, जिसकी वजह से उनका डाटा मिसमैच हो रहा है और अकाउंट तक उनका पैसा नहीं पहुंच रहा है। देखिए, जब आपने अपना pension का फॉर्म भरा था तो वहाँ पर आपका जो एड्रेस है उसकी स्पेलिंग मिसमैच हो रही है, तभी आपके खाते तक pension नहीं पहुंच पा रहा है। अब यहाँ पर बात आ रही है कि जब आप अपना आय प्रमाण पत्र बनवाते हैं, खास करके वृद्धावस्था pension के लिए जिन्होंने अपना फार्म भरा है, अब वहाँ पर क्या हो रहा है कि जब आप अपना आय प्रमाण पत्र बनवाते हैं, अगर आप गांव के निवासी हैं तो आपको अपने गांव के प्रधान से एक छोटा सा सत्यापन पत्र लिखवाना पड़ता है। तो वहाँ पर जो नाम आपके आधार कार्ड में है उस नाम के साथ ही आपका आय प्रमाण पत्र बनाया जाता है। और फिर ऐसा हो रहा है कि आपके बैंक अकाउंट में कुछ और नाम है तो वहाँ पर भी डाटा मिसमैच हो रहा है, जो सिस्टम आपकी गलती पकड़ रहा है और पैसा आपका ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है। देखिए, जब आप pension के लिए फॉर्म भरते हैं तो उससे पहले आपको अपना आय प्रमाण पत्र बनवाना पड़ता है। यह तो सभी के लिए कंपलसरी है आय प्रमाण पत्र बनवाना। तो वहाँ पर प्रधान से सत्यापन लिखवाना पड़ता है अगर आप गांव के निवासी हैं तो वहाँ पर जो आपका आधार कार्ड होता है उसी के आधार पर आपका गांव का सॉरी उसी के आधार पर आपके आप जो आय प्रमाण पत्र बनवाते हैं उसका सत्यापन लिखा जाता है। लेकिन बैंक अकाउंट में कुछ और नाम होने से और आय प्रमाण पत्र में कुछ और नाम होने से भी आपका डाटा मिसमैच हो रहा है और सिस्टम उसे पकड़ नहीं रहा है। अब इस समस्या का क्या समाधान है? वृद्धावस्था pension और दिव्यांग vidhwa pension वाले सुने, इस समस्या का समाधान है कि आप अपने नज़दीकी क्षेत्र में जाएं और अपनी पेंशन चेकआउट कराएं और जहां पर गलती हुई है उसे दोबारा सही करवाएं, तभी जाकर आपके खाते तक आपका पेंशन का पैसा पहुंचेगा। देखिए, इसके लिए आपको अपने सीएससी सेंटर में जा कर के दोबारा से अपने जो पेंशन है उसे चेक करवाएं। जो आपका पेंशन का फार्म है उसे चेकआउट अवश्य करवाएं और जहां पर भी आपकी गलती है या थोड़ी बहुत भी स्पेलिंग मिसमैच हो रही है उसे सही कराएं। एक बार अपने फार्म को अवश्य चेक कराएं और यह कार्य आप अपने नज़दीकी सीएससी सेंटर में जाकर करवा लीजिए। और जब आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा, आपका सब कुछ सही हो जाएगा, आपका फार्म दोबारा से सही हो जाएगा, तो आपकी पेंशन आपके खाते में अवश्य पहुंच जाएगी। चाहे आपका छः महीने का पेंशन रुका हुआ हो, चाहे आपका तीन महीने का पेंशन रुका हुआ हो, तभी जा कर के आपको पेंशन का जो पैसा है वह मिलेगा। कुछ पेंशन लाभार्थियों की तो छः हज़ार रुपये पेंशन आ रही है, जैसा कि आपने लिस्ट में देखा होगा, और कुछ पेंशन लाभार्थियों की तीन हज़ार रुपये की पेंशन आ रही है। तो छः हज़ार उनकी पेंशन आ रही है जिनका पेंशन छः महीने से रुका हुआ था, और तीन हज़ार उनकी आ रही है जिन्हें पहले किस्त मिल गई थी और दूसरी किस्त उन्हें तीन हज़ार मिली है। तो अगर आप पेंशन लाभार्थी हैं तो आप इस कार्य को अवश्य कराएं, आपका पेंशन तभी आपको मिलेगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।